नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित गुप्ता स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel पर। आज की क्लास में हम करने वाले हैं NIOS class 12th के Mass Communication की प्रैक्टिकल फाइल सॉल्व। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही वीडियोस हम आपके लिए और भी लेकर आने वाले हैं। ये Mass Communication का जो प्रैक्टिकल है ये हिंदी मीडियम में है और आपको इसमें 10 प्रैक्टिकल बिल्कुल सॉल्व मिलेंगे। प्रैक्टिकल फाइल बनानी कैसे है वो मैं आपको बता देता हूँ। मैंने अपने चैनल पे लगभग हर सब्जेक्ट की प्रैक्टिकल फाइल डाल रखी है, लेकिन कुछ सब्जेक्ट की जो रह गई हैं वो भी जल्द आपको मिल जाएंगी। तो सबसे पहली चीज़ मैं आपको बता दूं, ऑलमोस्ट सबके प्रैक्टिकल सेम ही होते हैं हर ईयर। इस साल जो है सिलेबस चेंज हुआ है तो कुछ प्रैक्टिकल में भी चेंज हुए हों, लेकिन एक गाइडलाइंस जो है NIOS ने जारी करी है जिसमें कहा गया जो सेशन 2023-24 है उसके स्टूडेंट जो है उनकी चॉइस रहेगी वो न्यू फॉर्मेट से एग्जाम देना चाहते हैं या ओल्ड वाले से। ठीक है, तो ये एक अच्छी बात है आप लोगों के लिए, आप जिस भी फॉर्मेट में चाहें अपना एग्जाम दे सकते हैं, नए वाले सिलेबस के भी थ्रू और ओल्ड वाले भी सिलेबस के थ्रू। ठीक है, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट करे। सबसे पहले हम इंडेक्स देखेंगे आप, तो यहाँ पे आपको इंडेक्स दिख रहा होगा। ठीक है, मैं धीरे धीरे स्क्रॉल करूंगा, आपको इंडेक्स दिखता रहेगा। इंडेक्स आपको बनाना होता है। प्रैक्टिकल फाइल के लिए आपको प्रैक्टिकल शीट चाहिए होंगी। प्रैक्टिकल शीट आपकी A4 size की होनी चाहिए, या फिर आप प्रैक्टिकल नोटबुक भी ले सकते हैं और उसमें भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे आपको प्रयोग 1 स्टार्ट हो जाता है। प्रयोग 1 में आप यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बता दूं, रेड पेन, ठीक है, रेड पेन और ग्रीन पेन, इसका इस्तेमाल आपको नहीं करना है। ठीक है, सिर्फ और सिर्फ आप ब्लैक और ब्लू पेन का यूज करोगे। ठीक है, इन दो पेन का आपको यूज करना है। ब्लू से आप मेन पार्ट जो है ये चीज यानी कि ये लिखोगे, और ब्लैक पेन से जो है आपको हेडिंग बनानी है। ठीक है, इस तरीके से जो है आपको प्रैक्टिकल करना है। बाकी कोई भी इंफॉर्मेशन अगर आपको चाहिए हो या फिर किसी चीज़ में डाउट हो तो आप हमें व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हो या कमेंट करके भी पूछ सकते हो। मेरा नंबर मैं आपको स्क्रीन पे दिखा दे रहा हूँ लिख के, 7065097062, ये मेरा फ़ोन नंबर है। इस पे आप मैसेज करके भी पूछ सकते हो, कोई भी आपको डाउट हो या क्वेरी हो, या फिर आप मैसेज और या कॉल भी कर सकते हो आप इस नंबर पे हमारे। मेरा इंस्टाग्राम पेज का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उनको भी फॉलो कर लीजिएगा। वहाँ पे भी आपको सारी अपडेट्स मिलती रहती है, चाहे वो प्रैक्टिकल एग्जाम से रिलेटेड हो, थ्योरी एग्जाम हो या रिजल्ट से रिलेटेड हो। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आपको अभी दिख रहा होगा हेडिंग, मैंने आपको बता दिया। यहाँ पे जितना भी ब्लू वाला पोर्शन है ये आपकी हेडिंग है, तो इसको आप ब्लैक पेन से लिखेंगे। ठीक है, इसको आप ब्लैक पेन से लिखेंगे। बाकी जो ब्लू पेन से लिखा गया है, सॉरी ब्लैक इंक से लिखा गया है, यानी कि ये वाला हमारा फॉर्मेट जो भी ब्लैक वाला है ये आप ब्लू पेन से लिखेंगे। ठीक है, इसके अलावा सारी चीजें आप ब्लू पेन से लिखेंगे, सॉरी ब्लैक पेन से लिखेंगे। ठीक है, ब्लैक वाली चीज आपको ब्लू से लिखनी है, ये याद रखिएगा। ठीक है, Practical sheet में जो है आपको एक साइड जो है प्लेन रहेगी, एक साइड लिखने वाला रहेगा। तो जो प्लेन साइड है उस साइड में आपको पिक्चर्स वगैरह पेस्ट करनी है। यहाँ पे निष्कर्ष आ जाता है, कुछ क्वेश्चंस दिए गए थे, उन क्वेश्चंस का सॉल्यूशन यहाँ पे डाल दिया गया है। ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर 2 आ जाता है आपका, और इसी के बाद जो है आपका प्रैक्टिकल 1 जो है खत्म हो जाता है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ से जो है प्रयोग 2 जो है स्टार्ट हो जाता है। उसका उद्देश्य हमें दिया गया है यह समझने के लिए कि इशारे और चेहरे के भाव का उपयोग करके विभिन्न स्थितियों में गैर मौखिक संचार का उपयोग कैसे किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे परिचय दिया गया है, यानी कि इंट्रोडक्शन पार्ट जो है इसका दे दिया गया है। ये आपको एज it is उतार लेना है। इसके बाद प्रक्रिया आ जाती है। प्रक्रिया मतलब कि प्रोसीजर, किस तरीके से आपको प्रैक्टिकल परफॉर्म करना है। ठीक है, यहाँ पे आपको ये इमेज दिख रही होगी, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, या फिर अगर आप पीडीएफ इसका चाहते हैं तो आप हमें व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं और इसको परचेज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको इसका निष्कर्ष देखने को मिल जाता है। इतना पार्ट आपको निष्कर्ष में लिख देना, उसके बाद आपका ये वाला प्रैक्टिकल भी कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद आपका प्रयोग 3 स्टार्ट हो जाता है। प्रयोग 3 का उद्देश्य है इस व्यवहारिक का उद्देश्य है, मतलब यहाँ पे व्यवहारिक की जगह आपको प्रयोग लिखना है। इस प्रयोग का उद्देश्य विभिन्न क्षेत्रों में व्यक्तियों के साथ साक्षात्कार आयोजित करने, आवश्यक तैयारी और बातचीत तकनीकों की समझ प्रदान करना है। ठीक है, तो अभी मैंने जितना बताया आपको इस चीज को ध्यान रखना। बस यहाँ पे बस हल्का सा चेंज था वो मैंने आपको बता दिया, तो इस चेंज को आप कर लीजिएगा। इसके बाद आपका परिचय यानी इंट्रोडक्शन पार्ट आ जाता है। ठीक, इसके बाद आपका प्रक्रिया। ठीक है, तो ये आपको कुछ क्वेश्चंस देने लिखने के लिए बोला गया था, तो ये आपको मिल जाते हैं यहाँ पे। एक प्रसिद्ध फिल्म स्टार का साक्षात्कार, साक्षात्कार मतलब कि इंटरव्यू। इसके बाद चंद्रयान परियोजना के निदेशक का साक्षात्कार। तो 5 क्वेश्चन इसके अंडर भी लिखने थे, ये 5 क्वेश्चन आपको यहाँ पे लिख दिया गया है। भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान का साक्षात्कार। ठीक है, निष्कर्ष में यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिए गए थे। पहला प्रश्न था, लोगों का साक्षात्कार लेने में तैयारी कैसे मदद करती है, तो इसका आंसर आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन था, आप साक्षात्कार से पहले किसी व्यक्ति की पृष्ठभूमि सामग्री कैसे एकत्रित करते हैं। ठीक है, इसके बाद यदि आप पत्रकार हैं तो आपकी विशेषज्ञता का क्षेत्र कौन सा होगा, उन 5 लोगों का उल्लेख करें जिनका आप उस क्षेत्र में साक्षात्कार लेना चाहते हैं। ठीक है, यहाँ पे नेक्स्ट आ जाता है आपका फोर्थ, ठीक है, फोर्थ क्वेश्चन, क्या आपको अखबार में छपा इंटरव्यू टेलीविजन पर देखे गए इंटरव्यू से बेहतर लगता है? आप अपने यहाँ पे आपने हो गया, अपने जवाब का औचित्य साबित करें। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 5 आ जाता है। ठीक है, और इसके बाद हमारा प्रयोग 4 स्टार्ट हो जाता है। तो इसमें क्या बोला है, बोले गए शब्द की विशेषताओं को समझना और यह अखबार में छपे शब्द से किस प्रकार भिन्न है। ठीक है, तो यहाँ पे ये आपका देखने को स्टार्ट हो जाता है प्रैक्टिकल। ठीक है, परिचय आ जाता है। परिचय के बाद आपके यहाँ पे प्रक्रिया यानी प्रोसीजर वो देख लेंगे हम। इसके बाद आपका यहाँ पे टेबल आ जाता है। इस टेबल को आपको ब्लैंक साइड यानी कि जो हमारा व्हाइट पेज है वहां पे बनाना है, तालिका 4.1 अवलोकन तालिका। ठीक है, इसके बाद आपका यहाँ पे निष्कर्ष आ जाता है। ठीक है, निष्कर्ष आप उतार लेंगे। आइटम के लिए उपयोग किए गए सेकंड की संख्या के आधार पर 130 शब्द प्रति मिनट के आधार पर उस आइटमों में शब्दों की संख्या की गणना करें। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन और फोर्थ क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, यहाँ पे फिफ्थ आ जाता है आपका। यहाँ पे आपका प्रयोग 5 स्टार्ट हो जाता है। प्रयोग 5 का उद्देश्य है विभिन्न रेडियो प्रारूपों को पहचानना और समझना। परिचय, ठीक है, परिचय यहाँ से स्टार्ट हो जाता है आपका। प्रक्रिया, शाम 5 बजे से रात 10 बजे तक ऑल इंडिया रेडियो के मीडियम वेव स्टेशन पर ट्यून करें, सभी कार्यक्रम सुने, प्रोग्रामों के विभिन्न प्रकारों या प्रारूपों पर ध्यान दें। ठीक है, तो यहाँ पे निष्कर्ष आ जाता है। ठीक है, पहला क्वेश्चन का यहाँ पे आंसर आ जाता है। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन आ जाता है, आपको कौन सा प्रारूप सबसे अधिक पसंद आया और क्यों। उसके बाद है आप किन विभिन्न प्रकार के संगीत कार्यक्रमों से परिचित हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आ जाता है आपका। इसके बाद आपका प्रयोग 6। ठीक है, इसका उद्देश्य, परिचय और उसके बाद प्रक्रिया। ठीक है, बिल्कुल धीरे धीरे स्क्रॉल कर रहा हूँ ताकि आपको स्क्रीनशॉट लेने में भी कोई इशू ना हो। ठीक है, उसके लिए पिक्चर्स जो है आपको पेस्ट कर लेनी है या गूगल से भी आप निकाल के कर सकते हैं। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा या फिर आप पीडीएफ जब हमसे परचेस करेंगे तो उसमें अटैच्ड मिलेंगी आपको। ठीक है, समाचार पत्र में एक विज्ञापन, यहाँ पे आपको टाइड का ऐड दिख रहा होगा, पत्रिका से एक विज्ञापन। ठीक है, अब देखो यहाँ पे आपको क्या क्या वो था, यहाँ पे इसमें वो बताया गया है, जो हैंडबिल था उसमें क्या दिया गया है। ठीक है, इसके बाद ये टेबल आपको ब्लैंक साइड बनाना है। ठीक है, धीरे धीरे स्क्रॉल करता हूँ ताकि आपको स्क्रीनशॉट लेने में भी कोई दिक्कत ना आए। ठीक है, छठा पॉइंट, सातवां पॉइंट और यहाँ पे आठवां पॉइंट आ जाता है। ठीक है, यहाँ पे आठवां पॉइंट, नौवां पॉइंट, 10वां पॉइंट, 11वां पॉइंट और 12वां पॉइंट। अब आपका प्रयोग 7 आ जाता है। उद्देश्य ईमेल खाता खोलने, एक खाते से दूसरे खाते में ईमेल भेजने और प्राप्त ईमेल तक पहुंचने की प्रक्रिया को समझना। ठीक है, ईमेल उद्देश्य और उसका परिचय, फिर आ जाती है आपकी प्रक्रिया।
ठीक है, उसके बाद आपको यह एक फोटो दी गई है, स्क्रीनशॉट दिया गया है, आप अपने अकॉर्डिंग भी ले सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे फिर निष्कर्ष आ जाता है आपका, प्रश्न 3। इसके बाद यहाँ पे आपका प्रयोग 8 स्टार्ट हो जाता है। अब वीडियो में भी थोड़ी सी लेंदी हो रही हो, तो अगर आपको ऐसा लग रहा हो लेंदी हो रही है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। जस्ट मैं इस वजह से धीरे धीरे स्क्रॉल कर रहा हूँ ताकि आपको स्क्रीनशॉट लेने में कोई प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि हर कोई पीडीएफ परचेज करना अफोर्ड नहीं कर सकता। इसलिए हमारा एम यही है कि हम जो है ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक ये वीडियो पहुंचा सकें और उनको प्रैक्टिकल बनाने में कोई प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, तो यहाँ पे ये आपका आ जाता है, 7 पॉइंट आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे ये टेबल आ जाता है जो कि आपको प्लेन साइड बनाना है। ठीक है, फिर आपका निष्कर्ष आ जाता है। ठीक है, निष्कर्ष यहाँ से स्टार्ट हो जाता है, उसका आंसर आ जाएगा आपका। उसके सेकंड क्वेश्चन जो पूछा गया निष्कर्ष में उसका उत्तर आ जाएगा। इसके बाद आपका सेकंड लास्ट प्रयोग यानी प्रयोग 9 आ जाता है। इसका उद्देश्य आपको यहाँ दिया गया है। उद्देश्य और परिचय का आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा मे बी। चलिए अब प्रक्रिया का फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। उसके बाद आपका टेबल आ जाएगा एक, यहाँ पे ये टेबल दिया गया है। ये टेबल आपको प्लेन साइड ड्रॉ करना है और उसमें लिखना है। ठीक है, 7 पॉइंट इस टेबल में अभी तक आपको दिख रहे होंगे। फिर यहाँ पे आपका 8वां, 9वां और 10वां पॉइंट भी आ जाता है।
इसके बाद लास्ट वाला पॉइंट जो है वो 11वां पॉइंट है, वो भी आपको दिख रहा होगा, जिसके बाद आपका निष्कर्ष स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, सेकेंड पॉइंट और उसका आंसर। इसके बाद आपका प्रयोग 10 स्टार्ट हो जाएगा। प्रयोग 10 यहाँ पे दे रखा है, इसमें आपको फोटोग्राफ जिन पिक्चर्स को लगाना है मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन से पिक्चर्स आपको इसमें यूज करनी है। कैमरा, यहाँ पे रोशनी हो गया, रोशनी की जगह आपको लाइट लिख लेना है। ठीक है, ये मैं करेक्ट करके लाइट्स, ठीक है, तो ये आपको लिखना है रोशनी की जगह। ठीक है, फिर कंप्यूटर, प्रिंटिंग मशीन, ये सारी चीज़ें आपको पिक्चर से इसकी पेस्ट कर देनी है। यहाँ पे इसका आंसर आपको दिख रहा होगा। इसके बाद इसका निष्कर्ष स्टार्ट हो जाता है। दो निष्कर्ष के प्रश्न और उनका उत्तर दिख रहा होगा। पिक्चर जो है गूगल से आप निकाल के पेस्ट कर दीजिएगा, अदरवाइज अगर आप हम इससे पीडीएफ परचेस करेंगे तो उसमें आपको इसकी पिक्चर जो है अटैच करके मिल जाएंगी। ठीक है, यहाँ पे फोर्थ आ जाता है, फिर ये आपका फिफ्थ वाला क्वेश्चन आ जाता है और ये लास्ट क्वेश्चन है इस प्रैक्टिकल का। I hope आपने अब तक स्क्रीनशॉट सारे क्वेश्चंस का ले लिया होगा। अगर नहीं लिया है तो मैं फिर से एक बार स्क्रॉल कर देता हूँ धीरे धीरे, अगर आपने नहीं लिया हो तो ले लीजिएगा। चलिए इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट जो है इसकी हम इंग्लिश मीडियम में भी जल्द वीडियो लेकर आने वाले हैं। नेक्स्ट प्रैक्टिकल कौन सा चाहिए कमेंट करके जरूर बताइएगा। पेंटिंग का भी प्रैक्टिकल इंग्लिश मीडियम में जल्द आने वाला है और सिलेबस भी हम फटाफट फटाफट अपलोड कर।